नमस्कार बिहार में सिख्षक भरती के लिए अब तक के सबसे बड़ा नूज आ चुका है ठीक है अभी तब बिहार की बात किजिए तो काफी सिख्षक भरती के लिए उथल पूद मचा हुआ है ठीक है तो लेकि इस वीडियो में आपको बताया जागा कि सिख्षक का ब्योतन सिख्षक भरती को मंजूरी है वेकैंसी इसी माह में आने वाली है चलिए देखते हैं अब शुरू करते हैं यहां पर एक अच्छा एक से बारत तक के एक लाग अठातर हजार चबी सिख्षकों के भरती और वितनाम वितनमान को कैबनेट की मंजूरी मिल गई है सभी बहाली विपी एसी से होगी विपी एसी के दौर आपको एकजाम लिया जाएगा इसमें आपके क्वालिफाइ करते हैं तो आपको शिख्षक बनने का मोका मिलेगा बिहार में मंगलवार को सिख्षकों के पद और वेतनाम को सिकृर्टी दे दी है अब शिख्षक के इन पदों पर जिलो में जिलो से अरक्षन रोष्टर के लिए करार रिक्ती को जो है विपी एसी को भेजा जाएगा इसी मा के अंत तक विपी एसी से वेकेंसी आने की संभावना है कैबनेट के अधार पर मुख्य सचीव एस सिधार्थी ने बताया कि एक लाख अठार हजार हजार चभी स चिक्षकों के वितन पर सलाना 10,623 करोर 45 लाख रुपे खर्च होंगे यानि कि 1,8,0266 जो बहाली होंगे तो कैबनेट को यानि कि सरकार को 10,623 करोर 45 लाख रुपे खर्च होगा एक से आठ की बात किए तो कच्छा एक से आठ तक के 87,222 पदों के लिए वितन पर 46,29 करोर 23,7,000 रुपे खर्च होंगे ये तो सरकार की बात है तीक है सरकार को इतना खर्च होगा इसके बाद मादमिक और उच मादमिक इसकोलों में 90,804 सिक्षकों के वितन मद में 69,94 करोर 22,24,000 रुपे खर्च होंगे कच्छा 9 से 10 मी तक की बात कीजिगा तो इसमें हिंदी अंग 37,125 पदों का स्रीजन किया गया है दूथिय भारतिय भासा की बात कीजिगा तो इसके लिए एक तीस सो एक आविर पद है इसमें उर्दू एक इस सो है फार्सी 300 है अरवी 200 है मादमिक इसके बाद आजएए मादमिक विडेलों में 20 शिक्षक के 270 पद है इन सभी शिक्षकों परतिमा वेतन की तुल्ला में 566 रुपय से लेकर 12,781 पदों का आधिक होगा अब देखते हैं इसमें कितना कितना रहना है एक से पांच की बात कीजिगा तो ज्यादा इधर नहीं जाना है ठीक है यह मेडिकल, CT, CTA, 18% HRA, 42% DA, gross salary, net salary यह सब नहीं जाना है मुल वेतना और बात कीजिगा तो उसका मुल सेलरी जो होगा बेतन 8,000 और यहां से हो जागा net salary आपको 45,130 नवी से दसमीर 31,000 और net salary हो जागा आपको 49,430 एगार्मी से बार्मी में 32,000 और net salary 51,130 हो जागा तो यह आपको salary होने वाला है अब देखते हैं मेरिट की बात कीजिगा तो मेरिट क और यह है पद, विग्यान संकाय की बात कीजिगा 15,8 anarवासी पद खाली है जी विग्यान में होगा चंबनसोट लिइस रसाइन विग्यानі में होगा यानिकी बा कवलोजी में होगा आपको हो जागा केम singular 77,9 intelligent में होगा 26,涯े- testumn बहुत तिकी में होगा 3022, कला संकाय में हो संगीत में दो हजार ते तालीस वनवे ग्यान में दो हजार पंद्र समाज सास्त्र में 1434 गृरी विभाग में 1275 गुगोल में 1033 अर्थ सास्त्र ने 513 और वानीचे संकाई में में 1216 बिजनेस एस्टाडीज में होगा आपको 1328 भासा वह अन्ने में होगा उनीस हजार चौंसट कम्पीटर शिक्षक में होगा आपको पिरासी सो पंचार में रंग्रेजी भासा में 3460 हिंदी भासा में तीस सो उनासी उर्दू में 1684 परसी में 305 अर्वी में 200 एन आर्वी में साथ सो पंद्र और संस्क्रीट में होगा एक हजार एक ठीस ठीक है चलिए अब देखते हैं सबसे बढ़ा बहाली में मेरिट के अधार पर च्वाइस होगी यहां पर दिखें कैसे होगी परिक्षा पैटर्ण सिक्षकों के भारती परिक्षा अब्जेक्टिव होगी ठीक है सब्सक्राइब करना होगा है इसके बाद चल्चक्राइबना हो पर चायान होगी जोन करना होगी फि्लकाइब होना चाहिए इसका प्रारमभित में बनते हैं तो डीलेड या बीएड के साथ आपको टीटी या सीटी सीट आपको उतिन अनिवार्ज होगा पास होना अनिवार्ज है ठीक है मेरिट के अधार पर च्वाइस होगी चेहन की प्रिक्रिया भीपी एसी विभाव की सहमती दस दिन करना ही होगा इसके बाद ही आप इस फॉर्म को भर सकते हैं ठीक धन्यवाद